Hello everyone, very good afternoon. मैं अंजलि पांडे आप सभी का agriculture and G K e learning platform पर स्वागत करती हूँ। होप्स आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके सामने डिस्कस करने जा रहे हैं जो F C I manager post का जो एग्जाम हुआ है अभी आपका सेकेंड फेज, उसके जो कुछ क्वेश्चंस है वो आपके सामने मैं आज डिस्कस करने जा रही हूँ जो एग्जाम में आपके द्वारा आपको पूछे गए थे। ठीक है, तो बने रहिए इस वीडियो में। अगर आपने अभी तक Agriculture and GK application को अपने फ़ोन में इंस्टॉल नहीं किया है, so please do install Agriculture and G K application in your Android phone via Google Play Store, क्योंकि इसमें आपको वेरियस कोर्सेज थ्रू आउट इंडिया, चाहे आप इंडिया के किसी भी छोर से हो, अगर कोई भी एग्जाम एग्रीकल्चर रिलेटेड आता है, अलाइड इंडस्ट्री से आ रहा होता है, तो उसके कोर्सेज जो है वो आपको अवेलेबल कराए जाते हैं। टेस्ट सीरीजेज अवेलेबल है, स्टडी मटेरियल अवेलेबल है, free classes, free quizzes, I C R notes, जो कि आपके ग्रेजुएशन एंड एस्पिरेंट्स दोनों के लिए हेल्पफुल है। डिटेल सिलेबस मिल जाएगा आपको, new updates regarding the examination, previous year questions मिल जाएंगे और जो क्लासेस यूट्यूब पे कराई जाती है उसके नोट्स भी आपको इस एप्लीकेशन पे अवेलेबल है। तो देर ना करते हुए आप इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लें। और अगर आप तक अभी तक आपने हमारे चैनल को यूट्यूब पे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो please do subscribe our channel Agriculture and G K on YouTube and also press the notification bell, ताकि जब भी हमारी कोई वीडियो अपलोड हो या हमारे कोई लाइव सेशन चल रहा हो तो आपको नोटिफिकेशन प्रॉपर टाइम पे मिल पाए और आप क्लास ज्वाइन करके जो है अपने प्रिपरेशन को और अच्छा कर सके। जैसा कि आपको पता है कि अभी आपकी ए आई सी मैनेजमेंट ट्रेनिंग की वैकेंसी आपके लिए आई है, तो अगर आप Agriculture Insurance Corporation of India के अंदर ए आई सी मैनेजमेंट ट्रेनिंग के लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं तो आपके लिए है एक ऑनलाइन कोर्स जिसमें आपको प्रोवाइड किया जा रहा है दो सौ पचास प्लस आवर्स के वीडियो क्लासेस मिल जाएंगे आपको, लाइव और रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर्स, जी एस की जो ई बुक है वो आपको अपलोड मिल जाएगी, मॉक टेस्ट, ऑब्जेक्टिव और डिस्क्रिप्टिव पेपर्स मिल जाएंगे, special live classes for English and descriptive paper आपके लिए अवेलेबल होगा, प्रीवियस ईयर पेपर्स आपको मिल जाएंगे and also the interview guidance. इतने सारे आपके जो फीचर्स है इस कोर्स में आपके लिए अवेलेबल हैं। सो, अगर आपने ए आई सी मैनेजमेंट ट्रेनिंग के लिए अप्लाई किया है, so you can enroll in this course and you can start your preparation at the minimal cost of twenty seven hundred, यानी कि सत्ताईस सौ के मिनिमल कॉस्ट पे आप क्या कर सकते हैं, अपनी प्रिपरेशन जो है वो कर सकते हैं। तो देर ना करते हुए अगर आप इस अगर आपने इस एग्ज़ाम के लिए अप्लाई किया है तो आप इस कोर्स में इनरोल हो जाएं और इसकी जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल करा दी गई है। ठीक है, तो हम स्टार्ट करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन से। ठीक है, Gaurav Sharma good afternoon, Raj Sakya good afternoon. So एक क्वेश्चन आपका एग्जाम में पूछा गया था क्या कि the variation of the boiling point of hydrogen halides in in this order, that is H F, H I, H F सबसे ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट एच एफ का है यानी कि हाइड्रोजन फ्लोराइड का, फिर हाइड्रोजन आयोडाइड का, then hydrogen bromide का, then आपका हाइड्रोजन क्लोराइड का, ठीक है। तो आपको बताया पूछा गया था what explains the higher boiling point of the hydrogen fluoride. तो आपको ये बताया कि जो सीक्वेंस है आपका दिया गया, ये इसका मेजर रीजन क्या था। तो ऑप्शंस में आपको चार ऑप्शंस दिए गए थे। The electronegativity of the fluorine is much higher than of other elements in the group, the strong hydrogen bonding between H F molecules यानी कि हाइड्रोजन और फ्लोरीन के बीच में आपका स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजन बॉन्डिंग है। तीसरा बता रहा है the bonding bond energy of H F यानी कि hydrogen fluoride molecule is greater than other hydrogen halides. यहाँ पे बोल रहा है आपका जो बॉन्ड एनर्जी है वो ज़्यादा है। अगला है आपका the effect of nuclear shielding is much reduced in fluorine which polarizes the H F molecules. तो अगर आपने इसका आंसर जो है आप अगर आपने आंसर किया है तो आप आंसर कमेंट कर सकते हैं, otherwise I tell you the correct answer, ठीक है। तो देखिए जो भी आपकी बॉइलिंग पॉइंट होती है, ठीक है, जब हम बॉइलिंग पॉइंट के बारे में बात करते हैं तो उसमें जो होता है आपके साइज ऑफ एटम जो है वो बहुत ज़्यादा मैटर करता है, ठीक है। और वो साइज ऑफ एटम पे क्या आपका वेंडर वॉल फोर्स जो है वो डिपेंड करता है। जितना बड़ा साइज उतनी ज़्यादा आपकी क्या होती है, बॉइलिंग पॉइंट होती है। पर यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा, जो आपका हाइड्रोजन बॉन्डिंग है यानी कि हाइड्रोजन आयन और फ्लोराइड आयन के बीच की जो बॉन्डिंग है वो काफ़ी ज़्यादा आपकी स्ट्रॉन्ग है, that's why इसकी जो बॉइलिंग पॉइंट होती है वो ज़्यादा होती है। So the correct answer will be the second number option जो है आपका, there is strong bond bonding between hydrogen fluoride molecules. Okay, अगला क्वेश्चन आया था एग्जाम में कि the energy of hydrogen atom when the electron is in third orbit is. जब आपका हाइड्रोजन एटम उसके थर्ड ऑर्बिट में रहता है, किसी उसके इलेक्ट्रॉन जब उसके थर्ड ऑर्बिट में रहते हैं तो उसका एनर्जी कितना होता है, ये एग्जाम में पूछा गया था। तो इसका आंसर जो होगा the energy of an electron in the third Bohr's orbit of hydrogen atom is minus two point one four into ten to the power minus twelve erg. Okay, अभी आपसे अगला क्वेश्चन पूछा था third number question, structural formula of vinyl bromide is. तो आपका विनाइल ब्रोमाइड का जो स्ट्रक्चरल फॉर्मूला है वो ऐसा होता है, और अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो C two H three B R या फिर C H two double bond C H B R, ठीक है। तो यानी कि आपका C H C H two और आपका बी आर के बीच में सी एच के साथ आपका डबल बॉन्डिंग रहता है, क्योंकि कार्बन जो होता है आपका चार बॉन्ड्स फॉर्म करता है, तो दो बॉन्ड हाइड्रोजन के साथ और दो बॉन्ड आपका अदर हाइड्रोजन बॉन्ड और आपके ब्रोमीन के साथ फॉर्म करता है, ठीक है। तो ये आपका स्ट्रक्चरल फॉर्मूला होता है विनाइल ब्रोमाइड का, ठीक है।
फोर्थ नंबर क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, what pest does carbaryl targets. तो आपको बताना है कि आप जो कार्बाइल आप स्प्रे करते हैं तो वो वो आपको कौन से पेस्ट से के अगेंस्ट काम करता है, वीविल्स के, वाइट फ्लाई के, एफिड्स के या बोथ वन एंड थ्री, यानी कि वीविल्स और एफिड्स दोनों के। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा वीविल्स और एफिड्स दोनों के अगेंस्ट आप कार्बाइल जो है वो आप स्प्रे कर सकते हैं। यहाँ पे पूछ रहा है how much rice is in hundred K Gs of paddy. जब आप धान देते हैं, ठीक है, सौ के जी आप धान देंगे तो उससे कितना आपको चावल जो है आपको मिलेगा, ये आपको बताना था। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, अब hundred K G of rice is expected to produce sixty seven K Gs of raw rice या फिर sixty eight K Gs of par boiled rice, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन पूछा था कि आपके राइस के अंदर से मॉइस्चर को रिमूव करने का प्रोसेस क्या होता है, what is the process used for moisture removal in rice is. So the right answer will be drying. So seventh number question क्या था आपका, how much dairy products allowed to fatty food manufactured according to the food safety and standards licensing and registration for food businesses regulation two thousand eleven without license. तो यहाँ पे आपको पता है कि आपका क्या बोलते हैं how much dairy product जो है वो अलाउ किया गया था इस एक्ट के अंदर, ठीक है, बिना लाइसेंस के। तो यहाँ हम देखेंगे पहला जो है production capacity of food other than milk and milk products and meat and meat products does not exceed hundred K Gs per litre per day, और आपका प्रोक्योरमेंट और handling and collection of milk is up to five hundred litres of milk per day, ठीक है। Food but which is present in such food as a result of the production including operation carried out in crop husbandry, animal husbandry or veterinary medicine, manufacturing, processing, preparation, treatment, packing, packaging, transport or holding of such foods or as a result of environmental contamination does not include insect fragments, rodents hair and other extraneous materials. तो यहाँ पे बोल रहा है कि आपका वो सब्सटेंस कह रहा है जो आपके फूड में ऐड नहीं किया गया है बट वो आपके फूड के अंदर प्रेजेंट होता है वेरियस एक्टिविटीज की वजह से, तो उसको आप कॉन्टामिनेंट्स कहते हैं according to F S S A I act. Okay, ninth number question क्या पूछा है आपसे, food analyst come under which section of the food safety and standard standard act. तो आपको बताना है कि आपके फूड एनालिस्ट के, के बारे में कौन से सेक्शन में बताया गया था आपके food safety and standards act के अंदर टू थाउजेंड सिक्स, ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो इसका करेक्ट आंसर होगा section forty five in the food safety and standard act two thousand six. अब यहाँ पे पूछ रहा है how many samples taken under the P F A act, यानी कि फूड आपका Preservation of food adulteration act के अंदर जो आपका पी एफ ए का फुल फॉर्म है, preservation of food adulteration act के अंदर आपका कितना सैंपल जो है वो लिया जाता है। तो यहाँ हम देखेंगे to ensure the adequate check are being made, it is desirable to take at least two food samples or collected are collected every month by each food inspector under P F A। यानी कि आपको दो है कम से कम दो फूड सैंपल्स लेना है हर मंथ आपके फूड इंस्पेक्टर के द्वारा, ताकि आप प्रॉपरली उसके अंदर की एडल्ट्रेशन को चेक कर सकें, ठीक है। Information is mentioned in which section of R T I Act two thousand five। तो आपको बताना जो आपका राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट है दो हज़ार पाँच के अंदर, ठीक है, उसके अंदर जो इंफॉर्मेशन है वो किस सेक्शन के अंदर आपका मेंशन की गई है। तो यहाँ हम देखेंगे the type of information which may be obtained is defined under the section two F of the act. जब मैंने आपको आर टी आई का पूरा का पूरा वीडियो बताया था तो उसमें मैंने आपको वेरियस सेक्शंस बताए थे और आपको तब बताया था कि सेक्शन से ही मेजरली एग्जाम में क्वेश्चन अराइज करते हैं। तो क्या सब इंफॉर्मेशन आप ले सकते हैं इसके बारे में आपका सेक्शन टू एफ के अंदर बताया गया था आपके आर टी आई एक्ट के अंदर, of any material in any form including the record documents, memos, emails, opinion, advices, press release, circulars, orders, logbooks, contracts, report, paper, samples, model, data material held in electronic form and information related to any private body which can be assessed by a public authority under which under any other law for the time being in force। ठीक है, तो आप जो है इंफॉर्मेशन को कलेक्ट कर सकते हैं, किसी भी पब्लिक अथॉरिटी के बारे में आप इंफॉर्मेशन जो है वो ले सकते हैं जिस फॉर्म में वो अवेलेबल है। ठीक है, आर टी आई जो है आपको एक राइट प्रोवाइड करती है कि आप जो है आपको जो सूचना की जान जो सूचना का जो आपका अधिकार है, ठीक है, उसके अंतर्गत क्या होता है कि जो आपको इंफॉर्मेशन है वो आपको दिलाई जाती है, ठीक है, चाहे वो आपके सर्कुलर के फॉर्म हो, कॉन्ट्रैक्ट के फॉर्म हो, रिपोर्ट के फॉर्म में। तो ये आपके सेक्शन टू एफ के अंदर बताया गया था। अगला क्वेश्चन आपको पूछा गया था who is responsible for providing the information in R T I, यानी कि राइट टू इंफॉर्मेशन के अंदर आपको इंफॉर्मेशन देने की जिम्मेदारी किसके ऊपर होती है, तो वो आपका मैंने बताया था पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर के ऊपर होती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है Metarhizium anisopliae is used to control. तो the potential use of M anisopliae is to control termite, mosquito and cattle ticks. तो जो आपके कैटल्स होते हैं उनके ऊपर आपका एक पैरासाइट लग जाता है, उसको कैटल टिक्स बोलते हैं। टर्माइट्स आपको पता है, दीमक, मस्क्यूटो, इनके अगेंस्ट आप मेटारिजियम एनिसोफिली को यूज कर सकते हैं। ठीक है, Fourteen number question क्या था आपका, Nosema species which cause disease in silkworm. तो क्या है आपका जो नोसेमा स्पीशीज है वो आपके मूगा सिल्कवॉर्म के अंदर क्या करती है, डिजीज कॉज करती है। Suffers heavy from pebrine and is caused by the protozoan parasite Nosema bombyci, that is Nosema species of the family Nosematidae. Nosema parasite invades the tissue of the body of the embryos, larva, pupa and moth. ठीक है, तो आपका मूगा सिल्कवर्म के अंदर आपका नियोसेमा स्पीशीज जो है वो डिजीज कॉज करती है। ठीक है, यहाँ पे आप इमेज देख सकते हैं। अब आपका पूछ रहा है ए डी एच जो है एंटी डाययूरेटिक हार्मोन जो होता है वो किसके द्वारा सिक्रीट किया जाता है। ठीक है, तो जो आपका एंटी डाययूरेटिक हार्मोन होता है is a substance produced in the area of the brain that is called as the hypothalamus and stored in the posterior pituitary gland. The posterior pituitary gland is also known as the neurohypophysis. The lobe releases the A D H secreted by the hypothalamus. ठीक है, सिक्सटीन्थ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका जो एम एस पी है is given on how much times the cost of production incurred by the farmers. तो यहाँ पे आपका मिनिमम सपोर्ट प्राइस के आ, से एक क्वेश्चन आपका पूछा गया था। तो जो आपका एम एस पी है is the rate at which the government purchases crop from farmer and is based on calculation of at least one and a half times of the cost of production incurred by the farmer. तो देखिए जो क्वेश्चंस आपके लाए गए हैं वो आपके मेमोरी बेस्ड हैं। ठीक है, अगर आपको लगता है कि कोई क्वेश्चन जो है उसकी लैंग्वेज अलग थी या फिर कुछ और क्वेश्चंस पूछे गए थे, ऑप्शंस कुछ और थे, तो आप उसको बाद में पिन कर सकते हैं या ऐड कर सकते हैं कमेंट में। ठीक है, the commission of agriculture cost and price C A C P जो है वो है आपका मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो वो डिक्लेयर करती है। Recommends the M S P for twenty two mandate crops and fair and remunerative price F R P for sugar cane. ठीक है, C A C P is attached office of Ministry of Agriculture and Farmer Welfare. The mandates crop include fourteen crops of Kharif season, six Rabi crops and two commercial crops. In addition, the M S P of Torai and Toria and dehusked coconut are fixed on the basis of the M S P of rapeseed, mustard and copra respectively. ठीक है,
क्या किया ना सब आगे बढ़ा करो। कोशिश पर भी यार बताओ कि हिंदी में के बारे में क्या होता है, लेकिन फिर करने के बाद बढ़ा करो आगे।
मुझे सी पी टी पढ़नी है तो मतलब मैं दिसंबर से पढ़ा लूँगा। कम से कम बता दिया कोई बात नहीं, तो क्वेश्चन को उसके आंसर भी।
Next question is eighteen number question, external feeder insect, red flour beetle, Indian meal moth, fig moth and almond moth, rice moth, khapra beetle. ये सारे जो आपके इंसेक्ट्स, जो आपके स्टोरेज इंसेक्ट्स जो प्रेजेंट होते हैं उनके बारे में पूछा गया था एक क्वेश्चन आपके आपसे। और आपके जो इंटरनल फीडर इंसेक्ट्स होते हैं वो आपके राइस वीवल्स हो गए, लेसर ग्रेन बोरर्स हो गए, एंगोमियस ग्रेन मोथ्स हो गए, पल्स बीटल हो गए, सिगरेट बीटल्स हो गए, ड्रग स्टोर बीटल हो गए, tamarind beetles, sweet potato weevils, potato tuber moth and arachnid beetles है, ठीक है। तो ये मेनली आपके स्टोरेज पेस्ट के से आपका एक क्वेश्चन पूछा गया था जो आपके स्टोरेज पेस्ट लगते हैं, ठीक है। अब यहाँ अगला क्वेश्चन पूछा है inactivation of insulin is by, ठीक है। तो आपका जो इंसुलिन जो आपके बॉडी में प्रोड्यूस होता है वो इनएक्टिवेट कैसे होता है, तो आपका बताया गया है पेप्टाइड बॉन्ड जो आपका ब्रेक होता है तो उससे आपका जो इंसुलिन है वो इनएक्टिवेट होता है। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, sound produce by insect is called, ठीक है। जब आपके वेरियस इंसेक्ट्स होते हैं उसमें हमिंग होती है, उनका एक साउंड प्रोड्यूस हो रहा होता है, तो उस साउंड जो प्रोड्यूस होते हैं उसको आप क्या कहते हैं, ये क्वेश्चन एक पूछा गया था। तो यहाँ देखिए the sound produce by insect is called as stridulation, तो उसको स्ट्रिडुलेशन कहते हैं। The action is done specially by insect of the phylum Arthropoda in which they run by rubbing two parts of their body together which produces sound, ठीक है। मस्क्यूटो में आपको एक साउंड देखने को मिलेगा, आपको हनी बी में साउंड देखने को मिलेगा। तो क्या होता है अपने वो या तो उसके विंग्स हो गए या फिर एंटेनास हो गए, उनको वो रब करके ये साउंड जो है वो प्रोड्यूस करते हैं। तो आपको पूछा गया था कि उस साउंड को क्या कहते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है which micro organisms are useful in fermentation of dough of idli. तो आपको पता है जब आप इडली की प्रिपरेशन करते हैं उसका डो आप पहले से तैयार करते हैं, तो उसके अंदर जो फर्मेंटेशन होती है उसके लिए कौन सा माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है वो रेस्पॉन्सिबल होता है, ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो यहाँ पे आपका जो आपका राइट आंसर होगा वो एक bacteria that is leuconostoc Leuconostoc mesenteroides आपका एक बैक्टीरिया है जो आपके रेस्पॉन्सिबल होता है fermentation of the dough for idli, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा है आपका, golden rice is a rich source of. आपको पता है कि आपका जो गोल्डन राइस है वो एक आपका हाइब्रिड राइस है, तो आपको बताना है, क्वेश्चन पूछा गया था कि आपके गोल्डन राइस में वो किस चीज़ का रिच सोर्स, यानी क्या चीज़ उसमें एक्सेस अमाउंट में प्रेजेंट है।
तो आपको पता है कि आपका golden rice is an effective source of vitamin A, ठीक है। बीटा कैरोटीन जो होता है वो इसके अंदर ऐड किया गया था, ठीक है। तो ये आपका थोड़ा ऑरेंजिस येलो कलर का आपका राइस होता है, हाइब्रिड राइस है, तो इसके अंदर आपका विटामिन ई जो होता है वो एनरिच्ड अमाउंट में अवेलेबल होता है, ठीक है। तो golden rice was first convinced by Professor Ingo Potrykus and Peter Beyer in late nineteen eighties. अगला आपका ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन, एक क्वेश्चन पूछा था डी एन ए वैक्सीन से, ठीक है। तो यहाँ हम देखेंगे कि डी एन ए वैक्सीन क्या होता है। A type of vaccine that transfect a specific antigen D N A coding sequence onto the cell of an immunized species known as D N A vaccine. तो आपका यहाँ बोल रहा है कि आपका जो डी एन ए कोडिंग होता है, ठीक है, जो वैक्सीन आपकी प्रोवाइड की, जो आपके डी एन ए के कोड्स होते हैं, आपका कोडोन जो यानी कि ए टी जी सी जो आपका प्रेजेंट होता है, उसकी कोडिंग के लिए आपका डी एन ए वैक्सीन जो है वो लाया जाता है एक पर्टिकुलर स्पीसीज के लिए, ठीक है। They are also known as third generation vaccine. D N A vaccines have theoretical advantage in comparison to other conventional vaccines. These vaccines are yet not completely appropriate for human use and can be used only for animal species. तो अभी तक ह्यूमंस के लिए ये यूज़ नहीं किया जा रहा है, एनिमल स्पीशीज के लिए जनरली डी एन ए वैक्सीन का अभी तक यूज़ किया जा रहा है, ठीक है। These vaccines contains D N A that codes for specific protein antigen from the pathogen. तो आपका जो पैथोजेंस का जो डी एन ए यानी कि उनका जो जेनेटिक मटेरियल होता है उसकी कोडिंग के लिए ही जनरली आपका जो डी एन ए वैक्सीन है वो दिया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, which of the following is not a biogeochemical cycle in ecosystem. तो आपको बताना है कि कौन सा वाला आपका बायोजियोकेमिकल नहीं, बायोजियोकेमिकल साइकिल नहीं है इकोसिस्टम के अंदर। Nitrogen cycle, carbon cycle, sulphur cycle या फिर फास्फोरस साइकिल। तो यहाँ पे हम आंसर देखेंगे फास्फोरस साइकिल, क्योंकि आपका जो अगर हम नाइट्रोजन की बात करें या फिर आप कार्बन की बात करें, ठीक है, तो यहाँ पे मेनली क्या होता है कि आपका जो एटमॉस्फेयर है, सॉइल है, वो सारे आपके इन्वॉल्व होते हैं। बट कहीं ना कहीं फास्फोरस साइकिल में क्या होता है, आपका पेरेंट मटेरियल यानी कि आपका जो एटमॉस्फेयर होता है, एयर का कोई रिलेशन नहीं होता आपके फास्फोरस सॉइल के अंदर, ठीक है। तो ये आपका बायोजियोकेमिकल साइकिल्स के अंदर नहीं आता, ठीक। Source of major biogeochemical cycles are the following: water cycle हो गया, हाइड्रोलॉजिकल साइकिल हो गया, carbon cycle, nitrogen cycle, oxygen cycle. क्योंकि जो आपका जो नाइट्रोजन हो गया, ऑक्सीजन हो गया, कार्बन हो गया, वो आपके वेरियस फॉर्म में आपके लैंड पे अलग फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं और फिर फिक्स होके एटमॉस्फेयर में डिफरेंट फॉर्म में जाते हैं। तो जो फिक्सेशन होती है, जो साइकिलिंग होती है, उसमें एटमॉस्फेयर और आपका लैंड दोनों ही आपका इन्वॉल्व होता है, ठीक है। बट फॉस्फोरस साइकिल में ऐसा नहीं होता, ठीक।
आपके लिए एक इन्फॉर्मेशन है, अगर आप F C I A G two यानी कि F C I manager post के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हैं तो आपके लिए है कंप्लीट कोर्स जिसमें आपको प्रोवाइड किया जा रहा है complete notes as per the syllabus, YouTube classes और क्लास नोट्स आपको मिल जाएंगी, प्रीवियस ईयर पेपर्स मिल जाएंगे, टेस्ट सीरीज, एक क्वेश्चन बैंक मिल जाएगा। एंड ऑल्सो आपको पता है कि मैनेजर पोस्ट के लिए आपका इंटरव्यू भी कंडक्ट होता है, तो फ्री इंटरव्यू गाइडेंस भी अवेलेबल है इस कोर्स के अंदर। तो अगर आप इस कोर्स में इनरोल करना चाहते हैं तो इसकी लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और अगर इसकी प्राइस के बारे में बात करें तो सिर्फ सिक्सटीन हंड्रेड की मिनिमल कॉस्ट अभी इसकी है, ठीक है। तो आप इसकी कॉस्ट जो है वो रिड्यूस कर दी गई, आपकी सिक्सटीन हंड्रेड की मिनिमल कॉस्ट पे सोलह सौ पे आप इसकी प्रिपरेशन जो है वो कर सकते हैं। तो देर ना करते हुए इस कोर्स में आप एनरोल कर लीजिए और अपनी प्रिपरेशन जो है वो स्टार्ट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, desertification is the process of. Desertification मतलब क्या होता है, जहाँ से पूरा जो वेजिटेशन होता है वो खत्म हो जाता है, ठीक है, यानी कि पूरा जो आपका रेत यानी कि मरुस्थल में वो कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। तो आपका जो डिजर्टिफिकेशन है उस प्रोसेस को आप क्या कहते हैं, तो यहाँ पे हम देखेंगे आपका जो आंसर है वो क्या होगा, desertification can be caused by many factors including deforestation, overpopulation, poor agriculture practice और क्लाइमेट चेंज। तो क्या होता है, जैसे कि आपका अर्बनाइजेशन हो रहा है, पॉपुलेशन की ग्रोथ हो रही है, तो हम क्या कर रहे हैं, ज़्यादा आपके जो वेजिटेटिव एरिया उसको क्लीन कर रहे हैं, उस पर बिल्डिंग्स तैयार कर रहे हैं, आपका फॉरेस्ट की कटिंग कर रहे हैं। इसकी वजह से क्या होता है कि जो आपका लैंड के ऊपर जो वेजिटेशन है, माइक्रो फौना प्रेजेंट है, फ्लोरा प्रेजेंट है, वो खत्म हो जा रहा है। तो एक जगह एक तरह से देखा जाए कि आपकी सॉइल की फर्टिलिटी भी रिड्यूस होती है, उसके अंदर के न्यूट्रिएंट्स भी खत्म हो रहे होते हैं, तो वो एक जो जगह है वो पूरा का पूरा डिजर्ट के अंदर जो है कन्वर्ट हो जाती है, ठीक है। आपसे पूछा था कि the smallest aldose is, तो आपका यहाँ पे देखेंगे जो आपका ग्लिसरल्डिहाइड होता है वो आपका स्मॉलेस्ट एल्डोज होता है and dihydroxy acetone is the smallest ketol, ठीक है। केमिस्ट्री से ये क्वेश्चन आपका पूछा गया था। अब अगला क्वेश्चन जो आपके एग्रीकल्चर स्टैटिक्स एक स्टैटिस्टिक क्वेश्चन है, ठीक है। आपका यहाँ पे पूछा गया था कि आपका highest rice producing state India के अंदर कौन सा है, तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर होगा वेस्ट बंगाल जो है वो आपका लार्जेस्ट राइस प्रोड्यूसिंग स्टेट है इंडिया के अंदर, ठीक है। ट्वेंटी एट नंबर क्वेश्चन पूछा गया था, resurgence of some pest after insecticide insecticide application on rice is becoming common. Resurgence का मतलब क्या हो रहा है कि आप इंसेक्टिसाइड अप्लाई तो कर रहे हैं, उसके बाद फिर से आपको वो पेस्ट जो है वो सेम आपके क्रॉप सॉरी आपके जो फूड है उसके अंदर देखने को मिल रहा है। यानी एक बार आपने इंसेक्टिसाइड डाला फिर भी वापस से उनका जो है अपीयरेंस, उनकी पॉपुलेशन जो है वापस जनरेट हो जा रही है, ठीक है। तो आपका ये process, this process is seen in mainly in, आपको किस में देखा जाएगा, आपके ब्राउन प्लांट होपर के अंदर देखा जाएगा।
Pest resurgence is observed when pest previously targeted and successfully controlled by pesticide recur. मतलब मैंने बताया आप पेस्टिसाइड डालेंगे तो आपका वो पॉपुलेशन कम हो जाएगा, but in in higher number than they die before. The reason for this is the removal of predator together with the pest. तो क्या होता है, आपको जो ब्राउन प्लांट होपर के जो प्रेडेटर्स होते हैं वो भी खत्म हो जाते हैं आपके पेस्ट के साथ। They either die from the pesticide or move away because of the food source has disappeared. ठीक है, तो इस वजह से आपका जो ब्राउन प्लांट होपर होता है उसका रिसर्जेंस जो है आपको देखने को मिलता है। ट्वेंटी नाइन्थ नंबर क्वेश्चन क्या पूछा है, which scientist conducts the transposon experiment in maize. तो किस साइंटिस्ट ने आपका ट्रांसपोजोन एक्सपेरिमेंट किया था आपके मेज के अंदर? तो यहाँ पे हम देखेंगे आपका करेक्ट आंसर जो है वो क्या होगा, Barbara McClintock conducted experiment on corn, जो आपका जिया मेज है, कहाँ पे आपका यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर in mid twentieth century to study structure and function of chromosome in the cell. Transposomes are repetitive D N A sequences that have the capability to move, that means transpose from one location to another genome. The transposon movement can result in mutation, alter gene expression, induce chromosome rearrangement and due to increase in copy number, large genome sizes. तो क्या होता है कि जो आपके जेनेटिक मटेरियल होता है वो जब आप हाइब्रिड्स बना रहे होते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि आप जेनेटिक मैनु जेनेटिक मेकअप को क्या करें, मैनिपुलेट करें। तो उसके लिए आपका जो ट्रांसपोजोम्स है वो आपका क्या करते थे, एक जगह से दूसरे जीनोम में आपका क्या मूवमेंट करते थे। तो ये जो आपका एक्सपेरिमेंट है वो आपका बारबरा मैक्लिंटॉक ने जो है किया था, कहाँ पे, यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया था आपसे, what is the catalyst use for manufacture of ammonia by Haber's process. ठीक है, तो आपका हार्बर प्रोसेस से जो आपका अमोनिया प्रोड्यूस किया जा रहा था, नाइट्रोजन फर्टिलाइजर है, तो उसके अंदर आपसे पूछा जा रहा था कि कौन सा कैटलिस्ट जो है वो यूज किया गया था। तो यहाँ पे हम देखेंगे आंसर क्या है, iron. Iron is used as catalyst in the process of synthesis of ammonia by Haber's process. लगभग हार्बर्स प्रोसेस मतलब नाइट्रोजन फर्टिलाइजर में जब देखेंगे तो जो आपका प्रिपरेशन होता है तो वो ज़्यादातर आपका पूछा जाता है एग्जाम में। ठीक है, तो हार्बर प्रोसेस बार बार पूछा जाता है। तो इसमें जो आयन होता है, आयन का कैटलिस्ट का मतलब क्या है कि आपका जो केमिकल रिएक्शन होता है वो जल्दी से फॉरवर्ड यानी कि फॉरवर्ड डायरेक्शन यानी कि जल्दी से कंप्लीट हो, उसके लिए आप जो है एक कैटलिस्ट को ऐड करते हैं जो आपकी रिएक्शन की स्पीड को इंक्रीज करता है। तो यहाँ पे जो वो यूज़ किया गया था वो था आपका आयन।
Thirty one number question क्या कह रहा है, Cry two A B and Cry one A B produce toxin that controls. ठीक है, तो यहाँ पे हम देखेंगे जो क्राई टू ए बी और क्राई वन ए बी है ये आपका produce toxin that formed by by the introduction of B T gene in the plant that has to prevent them from the small pest like cotton bollworm and corn borer. तो आपने देखा होगा बीटी कॉटन आपने सुना होगा, बीटी टोबैको आपने सुना होगा, ठीक है, बीटी ब्रिंजल सुना होगा। तो एक तरह से आपका जेनेटिक जो है आपका जेनेटिक मॉडिफाइड आपका जो प्लांट्स होते हैं, ठीक है, उसके अंदर क्या होता है, जो आपका क्राई टू ए बी हो, क्राई वन ए बी जो आपका टॉक्सिन्स है वो क्या करता है, आपके जो पैथोजेंस होते हैं, जो पॉड बोरर्स वगैरह होते हैं, उनके द्वारा जो जो इनकी जो एक्टिविटी होती है उसको रिड्यूस करता है, टॉक्सिन प्रोड्यूस करता है उसके अगेंस्ट, ठीक है। तो आपके पेस्ट मैनेजमेंट के लिए जनरली ये किया जाता है। अगर आप कॉटन में भी में बात करें तो पिंक बॉल वॉर्म बहुत ज़्यादा एक आ, मतलब हजार्डियस यानी कि इकोनॉमिकल डैमेज आपका क्रिएट करता है, ठीक। अगला क्वेश्चन पूछा गया था who developed D N A sequencing. तो जो आपका डी एन ए का सीक्वेंस है यानी कि कौन से अरेंजमेंट में आपके जीन्स आपके पड़ते हैं, तो उस डी एन ए सीक्वेंसिंग को किसने डेवलप किया था? तो यहाँ पे आंसर होगा Fred Sanger. D N A sequencing refer to general laboratory technique for determining the extract sequence of nuclides or bases in D N A molecules. The sequence of the bases often referred by the first letter of the chemical name, जैसे आपका A T G C हो गया, ठीक है, एडेनिन, थियामिन, साइटोसिन, गुआनिन, ठीक है, ये सारे आपके किस अरेंजमेंट में लगे हैं, उनकी कोडिंग कैसे हुई है, वो आपके डी एन ए सीक्वेंस के अंदर बताया जाता है। तो इसको खोजा था आपके फ्रेड सैंगर ने। Coding the biological information that cell use to develop and operates. Establishing the sequence of D N A is key to understand the function of the gene and other part of the genome. तो क्या होता है, जब भी हम जेनेटिक आपके जेनेटिक्स के बारे में पता करते हैं तो आपका जो जेनेटिक मेकर यानी जेनेटिक जो कोडॉन होता है, ठीक है, वो कैसे अरेंज है उससे ही हम पता लगाते हैं। तो ये जो उसका सीक्वेंसिंग है इसको कौन डिस्कवर किया था, ये क्वेश्चन में पूछा गया था। अगला क्वेश्चन ये पूछा गया है आपसे कि Tanyu one is the variety of which of which was developed by an anther culture. तो यहाँ पे बोला है कि आपका तन्यू वन जो आप वैरायटी वो किस क्रॉप की है जो कि एंथर कल्चर के द्वारा आपका जो है डेवलप करी गई थी। तो आपका यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो होगा टोबैको, यानी तन्यू वन जो है वो आपके टोबैको की वैरायटी है, हाइब्रिड वैरायटी जो कि एंथर कल्चर से आपका बनाई गई थी। अगला क्वेश्चन पूछा है what are isotopes, isotopes क्या होते हैं? तो यहाँ हम बताएं इसका आंसर क्या होगा। Isotopes can be defined as the variant of the chemical element that possesses the same number of proton and electron but different number of neutrons. That is carbon fourteen, carbon thirteen, carbon twelve are the isotopes of the carbon. ठीक है, यानी कि इनका जो एटॉमिक मास होता है वो आपका जो सॉरी एटॉमिक मास है वो डिफरेंट होता है, एटॉमिक नंबर जो है वो सिमिलर होता है, ठीक है। अब हम देखेंगे कि who thirty fifth number question क्या पूछा था, who discovered crop logging. Crop logging किसने डिस्कवर किया था, ये क्वेश्चन एग्जाम में आया था। तो यहाँ देखेंगे the concept of crop logging was discovered by H Clements for the growing of sugar cane in Hawaii. Crop logging refers to a system of monitoring the progress of the plant by series of physical and chemical measurement. It basically analyzes the nutritional status of the plant. तो आपका जो प्लांट है यानी कि पौधे की ग्रोथ कैसी है, यानी कि उसका जो हाइट है, उसके जो ब्रेथ है वो कैसी है, उसका न्यूट्रिशनल अपटेक क्या है, उसकी प्रॉपर ग्रोथ क्या है, उसके लिए क्या है क्रॉप लॉगिंग का जो सिस्टम है, एक मॉनिटरिंग सिस्टम है, वो लाया गया था by H Clements for the growing of sugar cane in Hawaii, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, Pusa bin is used for the control of. तो यहाँ हम देखेंगे कि इसका आंसर क्या होगा कि Pusa bin is developed by Indian Agriculture Research Institute I A R I in New Delhi. It is the modification of ordinary mud storage structure in the village. Pusa bin is used for the control of Trogoderma. तो मेनली क्या होता है कि आपके जो जितने भी आपके सीरियल्स होते हैं, पल्सेस होते हैं, उनको स्टोर करने के लिए क्या होता है, एक मड लाइक आपका जो स्ट्रक्चर आप बनाते हैं गांव में, आपने देखा होगा, तो उसका ही एक मॉडिफाइड फॉर्म था आपका पूसा बिन। तो क्या होता है आपका जो ट्रोगोडर्मा होता है एक आपका स्टोरेज पेस्ट है, इससे प्रोटेक्ट करने के लिए आपके प्लांट को, आपके जो सीरियल्स हो गए, आपके फूड मटेरियल्स हो गए, उनको स्टोर करने के लिए प्रॉपर स्टोर हाउस सिस्टम बनाया है, जिसको आप पूसा बिन कहते हैं। ये आई ए आर आई द्वारा बनाया गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन ये पूछा गया है कि आपका जो लीफ कर्ल है पपाया में, ये किसके द्वारा होता है। तो यहाँ हम देखेंगे कि आपका जो पपाया लीफ कर्ल डिजीज है ये पहली बार इंडिया में नाइनटीन थर्टी नाइन में रिपोर्ट किया गया था और ये आपके पपाया लीफ कर्ल वायरस के द्वारा कॉज होता है। This disease was discovered in the papaya orchard of the southern Tawai in two thousand two. The infected papaya develops symptoms showing curling of the leaf, twisting petioles, vein enation and stunting. तो आपका जब भी आपके वायरस का इन्फेक्शन होता है तो आपको पता है कि आपके जो लीव्स है उनमें प्रॉपर डेवलपमेंट नहीं होती, वो आपके मुड़ना शुरू कर, कर्ल होना शुरू कर देते हैं, ठीक है। आपका जो प्लांट है उसकी ग्रोथ नहीं होती है, स्टंटेड ग्रोथ आपको देखने को मिलेगी। Leaf curl of papaya is transmitted by white fly that is Bemisia tabaci. तो जितने भी वायरसेस आपके होते हैं वो आपके किसी न किसी वेक्टर के द्वारा आपके क्या होते हैं, ट्रांसमिट होते हैं। तो अगर इसमें वेक्टर पूछा जाए तो वो आपका वेक्टर होगा white fly that is Bemisia tabaci, और आपका कॉजल ऑर्गेनिज्म जो है वो आपका पपाया लीफ कर्ल वायरस है, ठीक है।
यहाँ पे आपसे क्वेश्चन पूछा गया है which of the following bonds has the highest bond energy. ठीक है, तो आपका C single bond C has the highest bond energy ऐसा बताया गया है। देखिए देखिए बॉन्ड एनर्जी का मतलब क्या है कि कितना ज़्यादा आपके एफिनिटी से दोनों बॉन्ड जो है वो जुड़े हुए हैं। तो यहाँ पे आपका आंसर होगा C single bond C is the high has the highest bond energy. अगला हम आपका क्वेश्चन जो था वो क्या था, technique for transferring foreign D N A into a host organism D N A is known as. तो यानी कि अगर आपको किसी भी फॉरेन डी एन ए की अगर एक पर्टिकुलर आपका डी एन ए जिसके अंदर आपका फेवरेबल कैरेक्टर्स है उसको आपको किसी होस्ट ऑर्गेनिज्म के अंदर डालना है तो उस टेक्निक को आप क्या कहेंगे, ब्लॉटिंग टेक्निक कहेंगे, रिकमेंड रिकम्बिनेंट डी एन ए technology कहेंगे, जीन क्लोनिंग टेक्निक कहेंगे या फिर पी सी आर टेक्निक कहेंगे। तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो आपका रिकम्बिनेंट डी एन ए टेक्नोलॉजी होता है। ठीक है, जैसे आपके प्लांट्स के अंदर आप रेजिस्टेंट कल्टीवार्स जो ग्रो करते हैं तो आपको क्या चाहिए था, उसके अंदर पर्टिकुलर रेजिस्टेंस चाहिए होता है, तो आप क्या करते हैं उस पर्टिकुलर होस्ट में यानी उस प्लांट के अंदर फॉर फॉर एग्जाम्पल मस्टर्ड को आप ले लीजिए, मस्टर्ड के अंदर आपको एक रेजिस्टेंस क्रिएट करना है तो उसकी जो जेनेटिक कोड होती है वो आपको आप मस्टर्ड के जो क्रॉप के जो कोड है कोड है उसके अंदर आप उसको ऐड करते हैं, तो ये आपका रिकम्बिनेंट डी एन ए टेक्नोलॉजी होती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया था, what is alpha decay. Alpha decay क्या होता है ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो यहाँ हम बताएंगे कि आपका alpha decay is a type of radioactive decay in which the atomic nucleus emits an alpha particle thereby transforming or decaying into new atomic nucleuses. Alpha decay का जो इक्वेशन है वो आपका x equals to a minus four by z minus four y plus helium आपका होता है। ठीक है, तो यहाँ पे देखेंगे आपका x क्या है, आपका पेरेंट न्यूक्लियस है, a क्या है आपका total number of nucleus, z आपका टोटल नंबर ऑफ प्रोटॉन्स और y a minus four z minus two is the daughter nucleus और आपका हीलियम जो है वो आपका रिलीज रिलीज्ड अल्फा पार्टिकल होता है। तो ये आपका अल्फा डीके होता है। ये क्वेश्चन आपका एग्जाम में पूछा गया था। ठीक है, तो these were all your questions which were asked in F C I manager post. ठीक है, सारा मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस थे। अगर आपको लगता है कोई और क्वेश्चन पूछा गया था तो उसको आप कमेंट में पिन कर सकते हैं। ठीक है, so thanks for giving your time.